निरसन नियम या cancellation law. Integration sine e का power x into f of x plus f dash of x d x का मान ज्ञात करना। माना कि I equal to integration sine e का power x into f of x plus f dash of x d x है। अब समाकलन दो अलग अलग पदों के गुणनफल के योग के रूप में है तो इसे अलग अलग पदों के रूप में हम तोड़ लेंगे। तो मिल जाएगा I equal to integration sine e का power x f of x d x plus integration sine e का power x f dash of x d x. प्रथम पद में खंडशः समाकलन का उपयोग करके हम आगे सरल करेंगे तो हम लिख पाएँगे I equal to f of x integration sine e का power x d x minus integration sine d by d x of f of x integration sine e का power x d x into d x plus integration sine e का power x f dash of x d x. सरल करने पर हमें मिल जाएगा ई का power x f of x minus integration sine f dash of x into e का power x d x plus integration sine e का power x f dash of x d x. तो इस प्रकार इस सूत्र को हम लिख सकते हैं INTEGRATION साइन ई का power x into f of x plus f dash of x into d x equal to e का power x f of x. यह निरसन नियम का पहला सूत्र है। अब दूसरा सूत्र देखते हैं। यह है integration sine x into f dash of x plus f of x d x equal to x into f of x. यह होता है, हम यह सिद्ध करेंगे। तो माना कि I equal to integration sine x into f dash of x plus f of x d x है। दोनों को अलग अलग पदों के समाकलन के रूप में लिखेंगे तो मिल जाएगा I equal to integration sine x into f dash of x d x plus integration sine f of x d x. प्रथम पद में खंडशः समाकलन का उपयोग करके सरल करेंगे तो आगे हमें मिलेगा I equal to x into integration sine f dash of x d x minus integration sine d by d x of x integration sine f dash x d x of d x plus integration sine f of x d x. आगे सरल करने पर मिल जाएगा I equal to x integration sine d by d x of f of x d x, क्योंकि एफ डैश ऑफ एक्स को हम लिख सकते हैं d by d x of f of x. अब आगे है minus integration sine One into integration d by d x f of x d x and d x plus integration sign f of x d x. आगे सरल करने पर मिलेगा I equal to x into f of x minus integration sign f of x d x plus integration sign f of x d x. ये धन चिन्ह और ऋण चिन्ह वाले दोनों पद कैंसिल हो जाएँगे और हमें मिल रहा है I equal to x into f of x. तो इस प्रकार हमें सूत्र प्राप्त हुआ integration sign x into f dash of x plus f of x d x equal to x into f of x.
दिया गया प्रश्न है कि फलनों का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। तो फलन दिया गया है e का power x x minus one upon x square, इसका समाकलन करना है। तो इसका हम समाकलन करेंगे, हम लिख रहे हैं माना i equal to integration sign e का power x into x minus one upon x square d x. आगे सरल करने के लिए x अपॉन एक्स स्क्वायर को अलग लिखते हैं और minus one upon x square को अलग लिख करके सरल करेंगे। तो e का power x, x upon x square minus one upon x square d x. आगे सरल करने पर हमें मिल जाएगा e का power x into one upon x minus one upon x square d x, या फिर आप लिख सकते हैं e का power x into one upon x d x minus e का power x one upon x square d x. तो ये जो फलन हमें दिखाई दे रहा है इसे हम प्रथम फलन मानते हैं और ये e का पावर x को हम द्वितीय फलन मानते हैं और इसका फिर हम समाकलन करते हैं खंडशः समाकलन का उपयोग करके। तो पहला फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन, फिर माइनस e का power x one by x square d x. ये आगे सरल करते हैं, वन बाई एक्स ई का पावर x का समाकलन ई का पावर x ही मिलेगा, माइनस वन बाई एक्स इसका अवकलन करने पर आपको मिल जाएगा माइनस वन इंटू एक्स का पावर माइनस टू। तो अल्टीमेटली आप उसे लिख सकते हैं minus one upon x square और फिर e का पावर x का समाकलन e का पावर x और फिर ये dx, फिर माइनस e का power x into one upon x square d x. ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा तो वन अपॉन एक्स ई का पावर x minus और माइनस प्लस और फिर ई का पावर x को हम पहले लिख रहे हैं, फिर one upon x square d x minus e का power x into one by x square d x और फिर हम प्लस सी लिख सकते हैं, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो देखिए कि ये पद धनात्मक है और ये पद ऋणात्मक है तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और अंत में हमें उत्तर प्राप्त हो रहा है I equal to one upon x into e का पावर x plus सी। तो यही जो दिए गए फलन का समाकलन है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें दूसरा फलन दिया गया है e का power x sine x into sine x plus two cos x, इसका हमें समाकलन करना है। तो माना कि दिए गए फलन का समाकलन i है और ये e का power x sine x into sine x plus two cos x d x. Bracket open करते हैं और दोनों फलनों को अलग अलग फलनों के योग के रूप में लिखते हैं। तो ये e का पावर x sin x और sin x मल्टीप्लाई होकर के हो जाएगा sine square x d x plus e का पावर x sin x और टू cos x, तो मिल जाएगा two sine x cos x d x. इस पहले वाले INTEGRATION को हम सरल करते हैं, जहाँ पर साइन स्क्वायर एक्स को प्रथम फलन और e का पावर x को हम द्वितीय फलन मान करके खंडशः समाकलन करेंगे। तो ये यहाँ से आपको मिल जाएगा प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन प्लस ये e का power x two into sine x cos x d x. चलिए आगे सरल करते हैं। ये है साइन स्क्वायर एक्स ई का पावर x, इसका समाकलन आपको मिलेगा e का power x minus sine square x का अवकलन तो टू साइन एक्स और साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स और ये ई का पावर x का समाकलन ई का power x d x plus e का power x into two sine x cos x d x. देखिए ये पद और ये पद दोनों समान है, यहाँ पर ये ऋण चिन्ह है और यहाँ पर ये धन चिन्ह है, प्लस सी लिख लेते हैं जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये दोनों पद कैंसिल हो जाएँगे और अल्टीमेटली हमें दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त हो रहा है e का power x into sine square x plus c, ये दिए गए फलन का समाकलन है।
अगला फलन दिया गया है e का पावर x into ई का power log of tan x plus sec square x, इसका हमें समाकलन करना है। ये समाकलन करने के पहले आपको यह पता होना चाहिए कि e का पावर यदि log of tan x है और यहाँ पर भी बेस e होता है, तो अल्टीमेटली e और log ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, तो इसे सरल करने पर हमें मिल जाएगा फलन tan x। तो अब इस दिए गए फलन का यदि समाकलन i हो तो हम लिखेंगे e का पावर x और इसे मैं लिख रहा हूँ tan x और प्लस sec square x और dx। तो दो अलग अलग फलनों के समाकलन के अंतर या योग योग के रूप में हम इसे लिख सकते हैं। तो ये e का power x tan x dx plus e का power x sec square x dx। अब ये जो प्राप्त फलन है इसमें tan x को प्रथम फलन और इसको द्वितीय फलन मान करके हम खंडसा समाकलन का उपयोग करके सरल करेंगे। तो प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन, फिर प्लस ये इंटीग्रेशन e का पावर x है, ये sec square x dx। आगे सरल करते हैं, ये tan x और ये e का पावर x, इसका इंटीग्रेशन e का पावर x ही मिलेगा, minus integration sign d by d x of tan x, ये हमें मिल जाएगा sec square x, sec square x और ये e का पावर x, तो ये e का power x dx, e का पावर x का समाकलन e का पावर x मिलेगा और फिर ये dx plus e का power x sec square x dx और प्लस c, जहां पर c समाकलन नियतांक है। तो देखिए कि ये जो पद है और ये पद दोनों समान है, एक ऋण चिन्ह के साथ है, एक धन चिन्ह के साथ है, दोनों कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली हमें दिए गए फलन का समाकलन मिल रहा है e का power x into tan x plus c, जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है e का power x into tan x minus log of cos x, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है। तो दोनों फलनों को अलग-अलग समाकलन करके अंतर के रूप में हम लिख सकते हैं। तो माना कि दिए गए फलन का समाकलन है i, ये हमें मिल जाएगा e का power x tan x dx minus again integration e का power x log of cos x dx।
E का power x tan x d x इसे इसी प्रकार रहने देते हैं और दूसरा जो फलन है इसका हम समाकलन करते हैं। Log of cos x, इसको प्रथम फलन और इसको द्वितीय फलन मान करके हम खंडशः समाकलन करेंगे। तो यहाँ पर होता है प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे पद का समाकलन। आगे सरल करते हैं, ये इंटीग्रेशन साइन ई का power x tan x d x, फिर minus log of cos x और ये ई का पावर x, फिर minus log of cos x का जब आप अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन अपॉन कॉस एक्स और कॉस एक्स का अवकलन मिलेगा माइनस साइन एक्स, ये माइनस साइन एक्स और ई का पावर x ये मिल जाएगा ई का पावर x dx और ये समाकलन का चिन्ह। अब आगे सरल करते हैं, ये e का power x tan x d x minus log of cos x into e का पावर x, ये माइनस और माइनस प्लस और लेकिन ये माइनस माइनस मिल जाएगा। Sine x upon cos x आप इसे लिख सकते हैं टेन एक्स और ई का पावर x को मैं पहले लिख रहा हूं और फिर ये टेन एक्स डी एक्स और प्लस सी, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो देखिए कि ये पद और ये पद दोनों समान है, ये ऋण चिन्ह के साथ है और ये धन चिन्ह के साथ है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और अंत में हमें दिए गए फलन का समाकलन मिलेगा minus log of cos x into e का पावर x plus सी, या फिर आप लिख सकते हैं i equal to minus e का power x log of cos x plus c, जो कि दिए गए फलन का समाकलन है। प्रश्न में दिया गया है जहां पर हमें समाकलन करना है, ये है x plus one ई का power x upon x plus two का स्क्वायर डी एक्स, इसे हमें सरल करना है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करने के लिए देखिए यहाँ पर ये x plus one है और यहाँ पर x plus two है। यदि इसमें मैं एक ऐड कर दूं और एक सब्सट्रैक्ट कर दूं, अर्थात एक जोड़ दूं और एक घटा दूं, तो जोड़ने पर मुझे x plus two मिल जाएगा और फिर माइनस वन इस तरीके से मैं आगे इसे लिख सकता हूं। तो इसे हम लिखेंगे कि माना दिया गया फलन है i और इसे x plus two, यहाँ पर मैं एक जोड़ रहा हूँ तो मुझे एक घटाना भी होगा और ये e का पावर x, ताकि टू माइनस वन हमें वन मिल जाए। ये x plus two का स्क्वायर। आगे इन दोनों फलनों को अलग अलग लिख लेते हैं, तो ये x plus two upon x plus two का स्क्वायर e का पावर x और यहाँ पर है dx और फिर माइनस e का पावर x x plus two का स्क्वायर dx। आगे जब सरल करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा e का power x upon upon x plus two d x. ये और ये इसमें से घात एक कम हो जाएगा और हमें कुछ इस तरीके से प्राप्त होगा। और फिर माइनस e का power x upon x plus two का स्क्वायर एंड डी एक्स। ये जो one upon x plus two है इसे हम प्रथम फलन मान करके चलते हैं और e का पावर x जो है इसे हम द्वितीय फलन मान करके चलेंगे और आगे सरल करेंगे। तो खंडशः समाकलन का सूत्र, प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन, फिर माइनस इंटीग्रेशन साइन e का पावर x, ये x plus two का स्क्वायर और ये dx। अब आगे सरल करते हैं, e का पावर x का समाकलन करने पर आपको e का पावर x ही मिलेगा, तो ये e का power x upon x plus two minus integration sign x plus two, इसका जब आप अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus one upon x plus two का स्क्वायर और फिर e का पावर x का समाकलन आपको मिल जाएगा e का पावर x और फिर ये dx, फिर माइनस e का power x upon x plus two square और फिर ये dx और फिर प्लस c हम लिख सकते हैं जहां पर c एक समाकलन नियतांक है। अब देखिए कि ये पद, ये माइनस आ जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, ये दोनों पद समान है, ये धन चिन्ह के साथ होगा और ये ऋण चिन्ह के साथ होगा, तो दोनों कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली हमें मिल रहा है इंटीग्रेशन, दिए गए फलन का इंटीग्रेशन या समाकलन i equal to ई का power x upon x plus two plus c, और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न है कि x minus one into e का power x upon x plus one का पावर थ्री डी एक्स, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है।
तो यहाँ पर देखिए कि ये x plus one है और यहाँ पर ये x minus one है। तो अंश में हम प्लस वन और माइनस वन करके दोनों पदों को अलग अलग करके लिख लेंगे, जैसा कि पिछले प्रश्न में हमने किया था। तो इसे लिखा जा सकता है x plus one और ये माइनस टू, ताकि माइनस टू प्लस वन हमें मिल जाए माइनस वन। और फिर ये e का power x upon x plus one का पावर थ्री डी एक्स। तो माना कि ये i है तो हम लिखेंगे i equal to x plus one upon x plus one का पावर थ्री ई का पावर x minus two को मैं उभयनिष्ठ ले सकता हूँ बाहर, और ये e का power x upon x plus one का पावर थ्री डी एक्स। आगे जब सरल करेंगे तो हमें मिल जाएगा e का power x upon x plus one का पावर टू डी एक्स, यहाँ पर हमें लिखना था डी एक्स, और फिर माइनस टू ई का power x upon x plus one का पावर थ्री डी एक्स। अब इस दिए गए फलन का हम समाकलन करेंगे, क्योंकि पिछले प्रश्न में आपने देखा है कि हर में जो राशि दी गई है उसके घात में वृद्धि हो जाती है जब हम उसका समाकलन करते हैं। तो ये one upon x plus one का स्क्वायर को इसे हम प्रथम फलन मानेंगे और e का पावर x को हम द्वितीय फलन मान करके खंडसा समाकलन करेंगे। तो आगे हमें मिल जाएगा खंडसा समाकलन का उपयोग करके इस दिए गए फलन का समाकलन ज्ञात करेंगे। तो प्रथम फलन ये one upon x plus one का स्क्वायर, दूसरे फलन का हम समाकलन लिखेंगे, फिर प्रथम फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का हम समाकलन लिखेंगे। फिर minus two into integration e का power x upon x plus one cube d x. ये हमें मिल जाएगा one upon x plus one का स्क्वायर इंटीग्रेशन ई का पावर एक्स का इंटीग्रेशन या समाकलन ई का पावर एक्स ही मिलेगा। फिर minus one by x plus one का स्क्वायर, इसका जब आप समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा minus two upon x plus one का पावर थ्री और ई का पावर एक्स का समाकलन ई का पावर एक्स और फिर ये डी एक्स, फिर ये माइनस टू ई का power x upon x plus one का पावर थ्री डी एक्स और प्लस सी लिख सकते हैं जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये e का power x upon x plus one का स्क्वायर माइनस और माइनस प्लस टू इंटू ई का पावर x x plus one का पावर थ्री डी एक्स और फिर माइनस टू इंटू ई का power x upon x plus one का power three d x plus c. तो ये पद और ये पद दोनों समान है, ये धन चिन्ह के साथ है और ये ऋण चिन्ह के साथ है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और हमें दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त होगा e का power x upon x plus one का स्क्वायर प्लस सी, और यही वह मान है जो कि हमें ज्ञात करना था।
हमें सरल करना है INTEGRATION e का power two x one plus sine two x upon one plus cos two x d x. तो one plus sine two x माना कि यह दिए गए फलन का INTEGRATION I है, ये ये आई है और ये e का power two x one plus sine two x को आप लिख सकते हैं two sine x cos x, सामान्य त्रिकोणमितीय सूत्र का उपयोग कर रहे हैं। और फिर one plus cos two x इसे आप लिख सकते हैं two cos square x d x. अब दोनों फलनों को अलग-अलग कर लेते हैं और आगे हम सरल करेंगे। तो ये आपको मिल जाएगा e का power two x upon two cos square x d x, इसका गुणा इसके साथ और फिर इसका गुणा इसके साथ, और इसको हम अलग से लिखेंगे। तो ये मिल जाएगा e का power two x into two sine x cos x upon two upon two cos square x d x. तो यहाँ से वन बाई टू हम उभयनिष्ठ ले सकते हैं या वो फलन के बाहर आ जाएगा, e का power two x upon cos square x d x plus integration e का पावर टू एक्स। देखिए ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, ये कॉस एक्स और यहाँ का एक कॉस एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली यहाँ पर आपको मिल जाएगा टेन एक्स डी एक्स। अब ये जो फलन है इसका हम समाकलन करेंगे, जहाँ पर e का पावर टू एक्स को हम प्रथम फलन मानेंगे। इस फलन का समाकलन करने के पहले हम थोड़ा सा और इसे सरल कर लेते हैं। ये हमें मिल जाएगा e का power two x, one upon cos square x को हम लिख सकते हैं sec square x d x plus ये INTEGRATION साइन e का power two x into tan x d x. तो इसमें हम e का पावर टू एक्स को प्रथम फलन और सेक स्क्वायर एक्स को हम द्वितीय फलन मान करके सरल करते हैं। खंडशः समाकलन का सूत्र का उपयोग करेंगे। तो e का पावर टू एक्स प्रथम फलन, दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का हम समाकलन लिखेंगे। फिर प्लस INTEGRATION e का power two x tan x d x. आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई टू ई का power two x sec square x का समाकलन आपको मिल जाएगा tan x minus integration sign, ये आपको मिल जाएगा टू इंटू ई का पावर टू एक्स और सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन टेन एक्स और फिर ये d x plus integration e का power two x tan x d x.
इसको जब आगे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा e का power two x into tan x upon two, ये वन बाई टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली में मिल जाएगा माइनस ई का power two x tan x d x plus e का power two x tan x d x plus c, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। देखिए ये पद और ये पद दोनों समान है, ये ऋण चिन्ह के साथ है और ये धन चिन्ह के साथ है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और अल्टीमेटली हमें मिल रहा है दिए गए फलन का समाकलन या I equal to ई का power two x into tan x upon two plus c, और यही इस दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है इंटीग्रेशन e का power x one minus sine x upon one minus cos x d x, इसका हमें समाकलन करना है। तो आगे हम लिख सकते हैं I equal to ई का power x one minus sine x को हम लिख सकते हैं two sine x by two into cos x by two upon one minus cos x को सीधे तौर पर लिखा जा सकता है two into sine square x by two और फिर ये डी एक्स। दोनों फलनों को हम अलग-अलग लिखते हैं तो हमें मिल जाएगा e का power x one by two cosec square x by two minus ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा, cos x by two upon sine x by two, तो हम इसे डायरेक्टली लिख सकते हैं cot of x by two then d x. और आगे सरल करें तो one by two integration sign के पहले आ जाएगा और आपको मिल जाएगा ई का power x cosec square x by two d x minus integration sign e का power x cot of x by two d x. अब यहाँ पर जो e का पावर x है इसे प्रथम फलन और कोसेक स्क्वायर x को हम द्वितीय फलन मान करके खंडशः समाकलन करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा वन बाई टू प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन, फिर माइनस ई का power x cot of x by two d x. आगे सरल करते हैं वन बाई टू ई का power x cosec square x का समाकलन होता है माइनस कॉट एक्स, तो हमें मिल जाएगा minus cot of x by two upon one by two फिर माइनस इंटीग्रेशन साइन ई का पावर एक्स का समाकलन ई का पावर एक्स, पुनः यहाँ पर भी हमें मिलेगा minus cot of x by two upon one by two का समाकलन या इंटीग्रेशन, और फिर ये माइनस ई का power x cot of x by two d x. आगे जब सरल करेंगे तो ये पद और ये पद दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और हमें मिल जाएगा माइनस ऑफ ई का power cot of x by two और माइनस इंटीग्रेशन साइन ई का पावर एक्स, ये माइनस और minus plus cot x by two d x और ये माइनस ई का power x cot x by two d x और प्लस सी लगा देते हैं, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो देखिए ये पद धनात्मक है और ये पद ऋणात्मक है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और अंत में आपको मिल रहा है दिए गए फलन का समाकलन माइनस ऑफ ई का power x cot of x by two plus c, और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। सरल करने के लिए कहा गया है, जहां पर दिया है integration two x plus sine two x upon one plus cos two x d x. माना कि ये आई है, ये two x plus sine two x को आप लिख सकते हैं two sine x cos x upon one plus cos two x को लिख सकते हैं two cos square x minus one और फिर ये डी एक्स। ये माइनस वन और प्लस वन कैंसिल हो जाएगा और आपको आगे मिल जाएगा इंटीग्रेशन साइन, दोनों से दोनों पदों में टू जो है ये कॉमन आ जाएगा, x plus sine x cos x upon two cos square x और फिर ये डी एक्स। टू और टू कैंसिल हो जाएगा, फिर इन दोनों पदों को अलग-अलग रूप में अलग-अलग हम लिख सकते हैं। ये मिल जाएगा x upon cos square x d x plus integration sine sine x cos x upon cos square x d x. आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा x sec square x d x plus यहाँ से कॉस एक्स और यहाँ का एक कॉस एक्स कैंसिल हो जाएगा, sine x by cos x आपको मिल जाएगा टेन एक्स डी एक्स। अब x को हम प्रथम फलन और सेक स्क्वायर एक्स को द्वितीय फलन मान करके आगे इसका खंडशः समाकलन करेंगे। तो प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन plus integration sine tan x d x.
x sec square x का समाकलन टेन एक्स माइनस ये मिल जाएगा वन और फिर ये आपको मिल जाएगा टेन एक्स और फिर ये डी एक्स और plus integration tan x d x और प्लस सी जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये फलन ये फलन, ये ऋण चिन्ह के, ये ऋण चिन्ह के साथ है और ये धन चिन्ह के साथ है, दोनों कैंसिल हो जाएँगे और अल्टीमेटली दिए गए प्रश्न का उत्तर आपको मिल रहा है x tan x plus c, जहाँ पर सी दिए गए फलन का समाकलन नियतांक है। अगला प्रश्न दिया गया है integration x by two cosec square x by two minus cot of x by two d x. माना कि ये आई है, दोनों फलनों को अलग अलग लिख लेते हैं, x by two cosec square x by two d x minus cot of x by two d x. तो पहले यहाँ से हम वन बाई टू को फ़ंक्शन के बाहर ले लेते हैं और फिर ये हमें मिल रहा है x into cosec square x by two d x और फिर minus cot of x by two d x. इसे प्रथम फलन और इसे द्वितीय फलन मान करके आगे खंडशः समाकलन करेंगे। ये मिल जाएगा वन बाई टू, फिर ये फ़र्स्ट फ़ंक्शन, सेकंड फ़ंक्शन का integration x by two d x, फिर minus d by d x of first function, integration of second function और फिर इस पूरे फ़ंक्शन का integration, फिर minus integration sign cot of x by two d x equal to one by two x. Cosec square x का जो समाकलन होता है ये माइनस कॉट एक्स मिलता है, तो आप लिखेंगे minus cot of x by two upon one by two, फिर माइनस ये मिल जाएगा वन और फिर से minus cot of x by two upon one by two और फिर ये d x minus integration sign cot of x by two d x. आगे जब सरल करेंगे तो ये वन बाई टू और ये वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा और ये वन बाई टू और ये वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली हमें मिल रहा है minus x into cot of x by two और ये माइनस और minus plus cot of x by two d x और फिर minus cot of x by two d x और प्लस सी, जहाँ पर सी हम समाकलन नियतांक लिख सकते हैं। तो ये धनात्मक है और ये फलन ऋणात्मक है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो दिए गए फलन का समाकलन या फिर सरलीकरण करने पर हमें प्राप्त हो रहा है minus cot of x by two plus c और यही दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।